Hello everyone, welcome to my YouTube channel chemistry by Monty Rana. आज हम जो कंटिन्यू करेंगे वो है हमारे पास metallurgy, और ऑलरेडी हमें पता है कि हमने सीरीज़ लगाई हुई है metallurgy की, किसके रिस्पेक्ट में, मेटल एंड नॉन मेटल। और ये जो टॉपिक है ये रिलेट्स करता है टेंथ क्लास से। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। टॉपिक हमने स्टार्ट किया था कि हमने सबसे पहले मिनरल में से और निकाला और और को metallurgy के लिए लेके गए। उसके लिए हमने स्टेप नंबर वन अप्लाई किया, कंसनट्रेटेड ऑफ और। और को हमने क्या करना है, कंसनट्रेटेड, और कंसनट्रेटेड का दूसरा नाम क्या होता है, बेनिफिक्शन। इसके लिए पहला जो मेथड हमने कर चुके हैं ऑलरेडी, मैं वीडियो डाल चुका हूँ। जो फर्स्ट मेथड हमने किया था वो था हमारे पास ग्रेविटी सेपरेशन। फर्स्ट मेथड हमने जो डन किया था ग्रेविटी सेपरेशन। उसके बाद दूसरा जो मेथड, इसी का दूसरा नाम है हाइड्रोलिक वॉशिंग। दूसरा मेथड जो हमने किया था वो था मैग्नेटिक सेपरेशन, मैग्नेटिक सेपरेशन। अब that is the final method, that is the very very important, that is the froth flotation. Froth flotation, flotation, F L O A T A T I O N, ठीक है, frothfloatation. अब देखिए frothfloatation का मतलब क्या होता है, अब यहाँ पे इसको मैं एक्सप्लेन करूंगा अच्छे से। सबसे पहले देखिए, सबसे पहले देखिए हम करते क्या हैं इसमें, एक हम इसमें बड़ा सा टैंक लेके चलते हैं, ध्यान से सुनना, बिल्कुल ईजी है। इसमें एक बड़ा सा टैंक लेके चलते हैं। पहला नंबर हम क्या करते हैं, इसमें एक तो डालते हैं जी पानी, हमने एक तो डाल दिया इसमें वाटर, मैं यहाँ पे लिख देता हूँ, हमने इसमें एक तो वाटर डालते हैं और एक डालते हैं हम pine oil, pine oil, pine oil is nothing, बस ऑयल ही होता है। वाटर और पाइन ऑयल हमने मिक्स करके इस टैंक में डाल दिया। टैंक में डालने के बाद अब इसमें जो हम डालते हैं, इसमें हम क्या यूज़ करेंगे, और यूज़ करेंगे। अब ये that is the very very important. अब यहाँ पे जो और हम यूज़ करेंगे वो कैसा करेंगे, हम एक ऐसा और करेंगे जिसके पीछे क्या अलग होता है, सल्फाइड, जिसके अंदर सल्फाइड के क्या होते हैं, पार्टिकल। सच एज, जैसे हमने क्या किया यहाँ पे यूज़ किया lead sulphide, lead sulphide PBS, जैसे हमने यूज़ किया पीबीएस, ऐसे ही हम कॉपर सल्फाइड, हमने वो और यूज़ करना जिसके अंदर क्या प्रेजेंट होता है, सल्फाइड, क्योंकि ये पूरा का पूरा प्रोसेस किसके रिस्पेक्ट में होता है, सल्फाइड को अलग करने के रिस्पेक्ट में होता है। क्लियर। अब जरा देखिए नेक्स्ट होगा क्या, हमने इसमें और का पाउडर डालना है। जो जो और लोगे वो किस फॉर्म में लोगे, पाउडर फॉर्म में लोगे, और ये हमने सारा का सारा इसमें डाल दिया। इसमें डालने के बाद होगा क्या, अब हम इसमें क्या करेंगे, अब इसमें हम एक पाइप डाल लेंगे। इस पाइप से हम एयर का प्रेशर, मतलब कि एयर पास आउट कराएंगे कंप्रेस करके, ठीक है, एयर कंप्रेस करके इसमें पास आउट कराएंगे, और इसको स्टर भी कर सकते हो। जैसे ही स्टर करोगे तो होगा क्या, इस पर झाग बनना स्टार्ट हो जाएगा, फ्रोथ। नाम क्या है इसका, frothfloatation. Frothfloatation का मतलब कि इसके अंदर क्या बन गए हमारे, झाग बन गए, फ्रोथ बन गए। देखिए दोबारा से बताता हूँ। सबसे पहले हमने एक बड़ा टैंक लिया, ठीक है, हमने सबसे पहले क्या लिया, यहाँ पे एक टैंक लिया। अब इस टैंक के अंदर, इस टैंक के अंदर क्या है, एक तो वाटर है और एक क्या है, पाइन ऑयल।
पाइन ऑयल। दूसरा वेरी इंपॉर्टेंट, अगर तुमसे कोई इसका क्या पूछा जाए, प्रिंसिपल पूछ ले कि भाई इसका प्रिंसिपल बताइए, तो देखिए इसमें क्या करते हैं हम, वाटर प्लस पाइन ऑयल लिया, पाइन ऑयल के बाद वाटर और पाइन ऑयल डालने के बाद हमने इसमें डाला और का पाउडर। अब उस और के पाउडर में एक तो है हमारे पास सल्फाइड, एक तो है हमारे पास सल्फाइड, और दूसरा जो जितना भी मटेरियल बच गया उसको हम मान के चलेंगे गैंग्यू, गैंग्यू, चाहे भले उसमें मेटल क्यों ना हो, क्योंकि ये जो मेथड होता है ये सल्फाइड के रिस्पेक्ट में होता है, तो बाकी की सारी चीज़ों को हम गैंगू काउंट, काउंट करके चलेंगे। क्लियर? तो यहाँ पे प्रिंसिपल अगर तुमसे पूछे तो प्रिंसिपल क्या होता है, जैसे तुमने ये और का पाउडर डाला तो जो ये सल्फाइड होता है, ठीक है, ये वेट हो जाता है, वेट बाय ऑयल, ये प्रिंसिपल होता है। ये गिल्ला हो जाता है किससे, ऑयल से। और जो हमारा गैंगू पार्टिकल होता है ये वेट हो जाता है, वेट बाय वाटर, ये वेट हो जाता है किससे, वाटर से। और जो गैंगू पार्टिकल होते हैं ना वो नीचे बैठ जाते हैं एज ए मड, ये नीचे बैठ गया एज ए मड। क्लियर? अब उसके बाद देखिए जो सल्फाइड था वो किससे था, वेट बाय ऑयल। अब देखिए अगर ये वेट ऑयल से हुआ और जैसे हमने यहाँ पे क्या पास आउट की, एयर पास आउट की, तो यहाँ पे बबल्स बने और जो हमारा सल्फाइड था वो इन बबल्स के अंदर कैप्चर हो जाता है। सल्फाइड, जो सल्फाइड था वो इनके अंदर जाके फंस गया बबल्स के अंदर। अब अगला सीन देखिए क्या होता है। फिर हम क्या करते हैं, एक प्लेट लेते हैं, ठीक है, एक प्लेट लेते हैं, एक अपरेटस लेते हैं, एक प्लेट लेते हैं और ये जितने भी हमारे बबल्स, जितने भी हमारे क्या बने हैं, झाग फ्रोथ बने हैं, इनको हम स्कीम कर लेते हैं, स्कीम ऑफ कर लेते हैं, इनको यहाँ से हटा देते हैं इस प्लेट पर, इस प्लेट पे हटा दिए। क्यों? क्योंकि इसके अंदर कौन फंसा हुआ है, सल्फाइड एस फंसा हुआ है। अब दूसरी बात, इसमें हम एक चीज़ और डालते हैं जिसका नाम है फ्रोथ स्टेबलाइजर, स्टेबलाइजर झाग को मजबूत करने के लिए, और वो है हमारे पास ज़ैंथेट, ये भी लर्न कर सकते हो, ठीक है। इसके अंदर एक और केमिकल डालते हैं ज़ैंथेट, जो झाग को क्या करेगा, स्टेबल करेगा। उसके बाद देखिए अब ये झाग स्टेबल है तो हम क्या करते हैं, इस पर हम स्प्रे मारते हैं, इस पर हम क्या करते हैं, स्प्रे करते हैं, किसका, एसिड का, डाइल्यूट एसिड का स्प्रे मारते हैं। जैसे तुम इस पर स्प्रे मारोगे तो ये झाग क्या हो जाएंगे, फूट जाएंगे। अब फूटने के बाद इसमें क्या बचेगा तुम्हारा, सल्फाइड। अब इसको हम क्या कर लेंगे, ड्राई कर लेंगे, इसको हम सुखा लेंगे और सुखाने के बाद हमारे पास क्या बन जाएगा, सल्फाइड अलग हो जाएगा। That is the concept about the frothfloatation, nothing. अब इसके रही बात इसके नोट्स की, कोई भी बुक फॉलो कर सकते हैं, सब बुक यही प्रोसेस बनाती बताती है। बस जस्ट तुमने समझना है कि इस प्रोसेस में हुआ क्या और उसी को अपनी क्या करना है, वर्डिंग में नोट करना है। तो दोबारा से सुनिए, हमने एक बड़ा सा टैंक लिया, टैंक में क्या डाला, वाटर प्लस पाइन ऑयल। अब होता क्या है, इसमें हम और का पाउडर डालते हैं, लेकिन हम वो और लेके चलेंगे जिसके पीछे क्या लगा हो, सल्फाइड। क्लियर? अब उसके बाद जैसे हमने और का पाउडर डाला तो देखिए जो सल्फाइड होता है वो वेट हो जाता है किससे, ऑयल से, बाकी का जो मटेरियल है वो वेट हो जाता है वाटर से और वो नीचे बैठ जाता है, उसको बोलते हैं एज ए मड या इम्प्योरिटीज़। अब सल्फाइड फंस गया किसमें, झाग में। झाग क्यों बने? क्योंकि हमने ऊपर से कंप्रेस करके एयर डाली थी। क्लियर। अब इन झाग को, इन फ्रोथ को हमने क्या किया, अलग निकाल लिया एक प्लेट में। अब ये झाग मजबूत है, क्यों? क्योंकि हमने इसमें क्या डाला था, ज़ैंथेट डाला था, फ्रोथ स्टेबलाइजर। अब इन झाग को फोड़ने के लिए हमने स्प्रे मारा किसका, एसिड का। एसिड के बाद हमारे पास सल्फाइड आ गया, उसके बाद हमने इसको क्या कर लिया, dry. That is the concept about the frothfloatation. Now take a screenshot. और ये हमने सारा का सारा कंप्लीट कर लिया। How will you concentrated of ore, ore को आप कैसे कंसंट्रेट करोगे, क्लियर। इसके लिए हमारे तीन मेथड कंप्लीट हो गए यहाँ तक। अब नेक्स्ट वीडियो में स्टेप नंबर टू चलेगा metallurgy का, that is the very important calcination and roasting. Now take a screenshot.